की मौत हो रही है। वहीं जोधपुर आईआईटी में सहायक प्रोफेसर की संक्रमण से जान चली गई। प्रोफेसर डॉक्टर वंदना शर्मा का एम्स में इलाज चल रहा था। अपने होनहार प्रोफेसर को खोने पर संस्थान के सदस्य गमगीन हैं। आपको बता दें कि आईआईटी में अब तक 225 से अधिक छात्र और शिक्षक संक्रमित हो चुके हैं। प्रदेश में लॉकडाउन के कारण गरीब और जरूरतमंद लोगों को समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। ऐसे में कई भामाशाह और समाज सेवी आगे आकर उनकी मदद करने में जुटे हुए हैं। इसी कड़ी में जयपुर के विद्याधर नगर विधानसभा क्षेत्र में सुमित शर्मा और उनकी टीम जरूरतमंद और गरीब लोगों की हर संभव मदद करने में जुटी है। सुमित शर्मा और उनकी टीम की ओर से विधानसभा क्षेत्र में गरीब परिवारों को सूखा राशन और भोजन निःशुल्क वितरित किया जा रहा है। इसके साथ ही क्षेत्र में सैनिटाइजेशन का काम भी तेजी से चल रहा है। सुमित शर्मा का कहना है कि इस महामारी के दौर में किसी गरीब परिवार को किसी भी प्रकार की समस्या का सामना नहीं करना पड़े, इसी उद्देश्य को लेकर जनता रसोई का संचालन किया जा रहा है, जिसके जरिए हर दिन करीब 500 परिवारों को निःशुल्क भोजन और सूखा राशन वितरण किया जा रहा है। इस कार्य में रवि श्रीमाली, केसरमल शर्मा, दौलत सैनी, शुभम पारिक, इमरान और अमित के साथ कई लोग सहयोग कर रहे हैं।